यह हमारी पैचान पूछ रहे हैं कि 70 सावे के बाद, 700 बरस हमारे लोगों ने राज किया इस देश में, 1200 बरस समराक शोग के भुद्धों ने राज किया इस देश में, उन्होंने नहीं पूछा किसे खें, सिकंदर भी आया यहाँ पर, बाबर भी आया यहाँ पर, अंग्रेट भी आया, डट भी आया, सट भी आया, हुन भी आया, दुनिया भर के लोग आए, हमला किया हमारे मुल्प पर, किसी ने हमारे पूछा नहीं कि आप देश के नागरिक हो या नहीं, तो ये अभी भरभुण जाए है ये पूछ रहे है कि आप ये कानुन का मतलब क्या है मुझे बताए हैं भाई सब्विधान में लिखा हूँ है बाबा साब ने सब्विधान किस के लिखाता मुसलमानों के लिखाता तलितों के लिखाता इंडियों के लिखाता सिखों के किसके लिखाता अब आप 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 कोण सी भाषा बोलते हैं नहीं पुछा इस भारत मां के कोक से जो भी पैदा हुआ उसको इस देश का नागरी खोने का अधिकार मिलना चाहिए ये लिखा बाबा साब में जब सामीदान नहीं लिखा है तो मैं शगूफा लाने की क्या ज़रोते मुझे बताई तो एक एवर आरेसेस का अजनला है ये आरेसेस लोग ये कभी दुनिया में देश भगता नहीं थे कभी देश भगता नहीं थे आरे जो गांडी जी को घोली बार देश भगता हो सकते जहै है है एक सैब मातमा गांडी जी की thinking एक सो पचासवी जायन की मनाई ह footprints के ले गंडर में एंक तरह पाले सवाले एक तरह पिये जर्म को बैंद्य मोजी साहब मादेश के पर्धान मंतरी गांदी जी के आगे माधाbel ए्युंद करने वाले नातुरा हम् train कैसा होगा वैं इसको relie की जा सकती है गलती तो हमारी हो गए शाला चून के दे दिया उनको हमको लगा काम अच्छा करेगे यह हमारे सीने पर बैट कर हमें चलने करने की कोशिश कर रहे हैं यह विश्वास खाको ले सबका साथ सबका विकास और देज भकास ऐसा इनका सबका साथ सबका विकास और सबका विकास की बात करते हैं तो जेश के करो दो करो और हो चाहे बुसल्मान हो चाहे डलीट हो चाहति वासे और जंड पाड़ों में रहने वाले हमारे गरीब लोग हो हाथ पर लाकर पट्टल पर खाने हो हला मेरत करने वाले हमारे गरीब लोगो इनके बारे में कभी सोचा है इनों ने हम क्यों इत्ता जालते हैं हम इस देश के नगरी के हमें किसी की पैच्छान बताने की ज़रूरत नहीं है यह कानून जो ला रहे है ना यह आपको पूछेंगे के आप इस देश के नागरी को ढईने शेहरी के ना उसे अपने दर्व बें आप सहरी होके नहीं आप बोल गए positives हम को है तो उसका evidence बताईए evidence को क्या बताईए उसको पोड़ में ध्रूरूरत बताईए तो फिर आप राशन कार लेकर जाएगे नहीं यह नहीं चलता अब इनके ब्राशन अब पैन कार लेकर जाएगे तो जनाब कहोगे यह भी नहीं चलता अब आधार कार लेकर जाएगे तो पहेगे यह भी नहीं चलता अब पास्पोर्ड लेकर जाएके तो ये भी नहीं चारता है भड़े चलता चाहे बताओ तो तो बोलेगे तुमारा बाप तुमारा दादा तुमारे दादा का दादा दादा का दादा का दादा अब मुझे पिता जी तक का मालूम है लेकिं मेरे दादा जी का नहीं मालूम का कहा पैदा हुआ था कहा तो लाओगा भज़ा सर्टिफिकेट में यह सब तमाश हमारे देश में हो रहा है यह क्यों कर रही है लोग यह सा पाकिस्तान से जो आएगा अंगला देश से जो आएगा अपगाणिस्तान से जो आएगा उनको हम नागरी का देंगे कहा करें आप शहाँ साब कह रहा है कि हम नागरी का देनी के लिए कावन बनाएं चिनने के लिए बना है तब तुम्हारा इतना ही ने इरादा अगर होता इतनी इमानदारी होती तो गांधी को मरवाने वाले तुम लोग आज देश के करोड़ों लोगों को मरवाने की कोशिश कर रहे हैं आजी जी को मार कर इंका दिल ने भरा भी तक इस देश के दलितों को आजी वासियों को मुसल्मारों के अधिकारों को नागरिता के अधिकारों को छिंकर गुलाम बढ़ कर इन लोग करोड़ों को मारने की साजिश कर रहे भारत मा की एकता और अखंड़ता को तोलने की कोशिश कर रहे वे रहने वाला हमारा आगी वासी हो हमारा गुमन्तु समाज हो ये हम लड़ रहे करें एक चीज़ के लिए इस देश की भारत माता की एक तारक हड़ता बनाने के लिए जिस बाबा साब ने सब्विधान लिखा वो स्थविधान की हिफाज़त करने के लड़ रहे हैं हम स्थविधान की हिफाज़त स्थविधान गुलदस्ता होता है रहा गुलदस्ता देखा होगा आपने आगवान होता है बागवान तो बवीशा के अलग-अलग रंग के फूल एकटा करता ए, तोटए एकटा करता है और जब उसका एक गुलदस्ता बनाता है, सुन्दर गुलदस्ता बन जाता है यह गुलदस्ता है हिंदू हो, बसलमान हो, औलीत हो, अधिवासी हो, सिक्खो, ईसाइ हो सभी धर्म के सभी जाती के लोगों को, अलग-अलग भाशा बुलने वाले लोगों को, इकट कर लाकर बाबा साब ले एक बुल्डस्ता बना, उसका नाम है सवीधान, सवीधान, उसका नाम है सवीधान तो इस वार जड़ाया बाबासाब ने समय दान लेकर करें तो किसी कौम के हो किसी जाती के हो लेकिन भारत माता के सपूत हो तो इंसानों के तरह जीरे का अधिकार हमें मिलना चाहिए यहां तो साले इंसानों के तरह जीने भी नहीं देते हैं और इंसानों के तरह मरने भी नहीं देते हैं यह हाल हमारे है वह साब ने हम केवल दिलासा देने नहीं आए हम इस आंदोलों के सहीनी सिपाई है सातियों सिपाई है मैं दिल्ली में भी गया अब कल परसों में उधर भ में लगी जहाँ जहाँ सब तरफ पीपस्ति पब्लिक पर तमाम लोग मिलकर किसी पार्टियों आटी को बाजुबे छोड़ो कि कि सब विधान मुश्किल में है सब विधान मुश्किल में है तो देश मुश्किल में है देश मुश्किल में तो देश की एक ता अखंड़ता मुश्किल में है हमें बचाना है देश की एक ता को हमारे हमारे तुकड़े कर डालो लागा है को अगरता है कर हमरे सुहाज आज मरे सुहबर जाएगे हम लेकिन भारत माता के कलेजे के तुकड़े करने वालों को इस देश की धर्टे में दफ़न करके रख देगे हम इस बात के जाने हो तो बाबा साब का सम्विधान कहिता है है आत लेके चलो काइनात लेके चलो चलो तो सारे मुल्क के तमाम लोगों को साथ में लेके चलो ये कहने वाला इस देश का साविधा हमारा हम जद्द जहत कर रहे है अंगर से कर रहे है मोदी के खिलाप नहीं कर रहे है उसके खिलाप क्या करेगे भई जा साह के खिलाप नहीं कर रहे है इनके जो आका है आरेसेस वाले अस्ट ये अन्दी जी को जिन्होंने मरवाया और बैरिस्ट जीना को भैला कर फुसला कर पाकिस्तार मांगने पर मजबूर ही नहीं किया मौला अबूलकलम अदाद और बैरिस्ट जीना सब नहीं चाहते थे देश की बत्वारा नहीं चाहते थे लेकिन यह हमारे साथ पर हाता हमारा क्या होगा इस डर के हो जिस तो उन्होंने ही सारे से स्वाले लोगों ने देश का बत्वारा करने के लिए मजबूर किया और आज कोई लोग एक कानून ला कर ना भीत्ता कानून ला कर से एनारे एनारसी कानून ला कर एंपियार कानून ला कर फिर दूसरी बार इस देश का बत्वारा करने के साज़ेश करते हैं एक बार बत्वारा हो चुका भाईया अब बत्वारा करने का खौब मत देखो कि जाब गई आप गईए कौम जाब गईए कौम आप जाकर देखिये दिल्ली के दिल्ली गेट पर जाकर देखिये इंडिया गेट पर जाकर देखिये अजा लिवे हैं जो सईो हुए उसमे करीबान 90 नाम हमारे मुसल्मा लोगों कहम aujourdब्ब नाम नब्वे प्रतिशत, साथ प्रतिशत डलीतों के नाम है, हमारे OBC समाथ के करीमन दस प्रतिशत नाम है, और आने से स्वारे का एक भी नाम नहीं, दीस के आगा भी किलगाई में साला जिनों ने कुछ किया ने, खाया पिया कुछ रहे, खाले गिला सोर दिया वाला हिसाब कर रहे ये लों, आजादे रहे हमने, आजादी के लाए हम लड़े, अश्पा खुला खान जैसा मुसल्मान नौजवान, सर्दार भगत सिंग के कंदे से कंदा लगा कर, अंग्रेजों के फासी के फंदे पर जूर गया है हमारा बादर बच्चाथ, कंदे से कर अधाद, और राजगुरू, सद्दार भगत सिंग के कंगे से कंगे मिला कर अश्पा खुला खान जैसा हमारा नवज़वान सहीध हो गया देश के लिए कुर्बानी दी तुमने क्या दिया गांदी जी को मरवा दिया और जब भगत सिंग सहीध हुआ तो उसकी मा रोई नहीं सात्यो यहां मेरी महिला आण माता भ 선택त रही है भगत सिंग जी को आप गयर मेरी मा होती तो च्छाती पीट कर रोती लेकिन उसकी मा नही रोई उसने सीना तान के कहा मेरी मुल्क की आज़ादी के लिए मेरा भगज सहीद हो गया इस से ज़्यादा फक्र की बात मेरे लिए क्या हो सकती अश्वाख खुला खान भगज सिंग के कंदे से कंदा लगा कर अंगर जोके ठास के ठंदे पर जूल गया तो अश्वाख खुला खान की अम्मी नहीं रोईगी सीना तान के कहा कि मेरे मुल्क के लिए मेरा अश्वाख कुर्बान हो गया मेरी कोक का सोना हो गया, मेरी कोक का सोना हो गया, कहने वाली हो माता, फ़ला उन लोगों को, पैस चाहर पत्र बताने की बात करते हो, इस देश के नागरिक हो या नहीं हो, ये बताओ, असा कानून बना तो शेहम नहीं आती तुम्हें, तुम्हारे हर पीडी, दर पीडी, गद्दारी और करते रही बीमानी करते रही बीमान लोग इमानदार लोगों को हिस्ताब पूश रहे बताईए अगर्दार देश के साथ जिनों ने गद्दारी की महात्मा गानी का खुन किया वो हमें देजभक्ती का प्रमान पत्र पूछे, देजभक्ती का प्रमान पत्र बाखे, शाथी ये कानुन जो आएगा, तो नागरिक्ता के जो अधिकार है वो छिन लिये जाएगे, छिन लिये जाएगे, आपका मकान आपके आप मालिक हो मकान के अगर नाग रिकता नहीं सिद्ध कर रहे शाबी तही कर पाए नाग रिकता तो आपको आपके मकान काधिकार छिनना छिन लिया जाएगा आपको बिजली नहीं दी जाएगी आपको बैंकरों से कर्जा नहीं मिलेगा आपको कार्बोरेशर का पानी नहीं मिलेगा और सबसों बड़ी बात जो बुनिया दी हक बाबा साफ के सर्विधान नहीं दिया चुनाओं में होट डालकर अपना सरकार अपना राजा चुनने का अधिकार वो भी नहीं मिलेगा बताई फिर क्या करोगे कुन पूछेगा फिर तुमको यह दिखिए ना कितना बड़ा हत बाबा साहब है बहले के जमाने में जनाब रानी के पेश से राजा पैदा होता था इस देश का सभीदान बनाकर बाबा साहब ने सचमतकार कर दिया रा कुछ लेकि नागरिक बनके नहीं आप कमा काम सिंट रोछी रोग्रोकी कमा मेहनत करो सब कुछ करो लेकिन प्रुनाउमे होट देने का अधिकार नहीं अगर नागरिक नहीं तो फिर क्या होगे अगर आप नागरीग नहीं बने होगे यह ब्राह्मन वाजियों के मनु वाजियों के आरेसेस वालों के गुलाम बनोगे इस देश के यह किवर मुसल्मानों का मसला नहीं है इस अधियों कि मुसल्मानों का मसला नहीं है धन्यवाद देता हूं कि देश के तमाम हमारे बहने आज सलक पर उतर चुकिए है, बुरका डाल कर ही सही, तकि सलक पर उतरी है हमारी माता बहने, ये माता बहनों की ताकत देखी आप, अगर ये सरकार ने ये कानुकाला कानुन वापस नहीं लिया, तो ये हमारे माता बहनों के हाथ में काच की चुडिया है, ये अन्याद क प्रचार ले सरकाने बंद नहीं किया, तो हमारे माता भेनों के हाथों की काश कुछुडिया, तल्वारे बन जाएगी। तल्वारे बन जाएगी। किसके साथ लड़ाई लड़ रहे हमकों? हम मांगते हैं रोजी रोटी। तो हमें बताते हैं हिंदू, मुसल्मार और पाकिस्तार इतने बताते हैं। हम मांगत हमारे देश के नौजवारों के हाथों को काम दो। हम तो लाख रुपए जमा करने का वाइदा किया तो आपने वो पूरा करो। जिनके सर पर छट नहीं उनको मकान देने का वाइदा आपने किया तो पूरा करो। यह वाइदे पूरे कर नहीं सकते। इसलिए इसमेकार के डौटंग कीरों शुरू कर रखिये। ताकि देश के लोगों का ध्यान महेंगाई। अब तो जागना ही पड़ेगा भाई। कल तक सोए थे हम लोग, अब जाग चुके हैं, खुशी इस बात के हम लोग जाग चुके हैं। कल तक डरता था हमारा मुमीन रास्ते पर आने के लिए। अरे मरता क्या ना करता बोलते हैं। जब गले पर छूरी आ गए, अब ध्यान में रखिये। जो लोग इस अंदोलन में नहीं हैं, ये काले कान के विरोध करने के लिए जो लोग आस्म नहीं हो। बकरे की मा कब तक खैर बनाईगे। मरते में कहवत है, कही जाते आते हैं, जाते आते हैं, तो सुपा के लोग कहा सुन रहे लिए। सुपा के लोग का नहीं जाते हैं, जाते हैं लक्षा क्यों। वो चक्की होती है न, चक्की। पहले जी के जमाने में हमारी मा बेहने हैं। चक्की पीस्ते लिए। माल उने बेहिमानों के तो सूप वालों को भी फिर जाते में जाना है करके है। भूस में आईए दबने क्या बात है। जिद्दा रहरा शान के साथ जियेगे, मन रहरा है तो शान के साथ मरेंगे। क्या फरगिना है। और गुलाम बनकर मरने के बजाब बहतर है। और हमने अगे अग्रेजो की गुलामी तोड़ दी। जंगिरों को तोड़ दिया। तो यह ब्रह्मन वादियों की मनु वादियों की आरेसेस वालों के गुलामी को तोड़ने में क्या समय लग सकता है। 10-20 लाथ देश के आदादी के लिए 10-20 लाथ हमारे लोग शहीद होगे आदादी के लगाई में तो देश की एक का रखने का मजबूत करने के लिए 102 करोड लोग अगर मर जाए तो क्या फर्टिता है हमारे लिए हमारा देश हमारी शान हमारी आन हमारी बान है हमारे देश की एकता के इलाई चल रहे है देश की एकता मद्बूत करने के लिए देश की अख़ड़ता को बरकरार रखने के लिए कोई तेड़ी आग से हमारे देश के तरफ देखे का हमारे सभी धान के तरफ देखे का तेड़ी आग करके और समीधान को पाउत ले कुचल करी देश की एक ताकड़ा को मिटाने की कोशिश करेगा उसके तांगों को तोड़ के रख देगे हमें के ताकटाज हमरे माई तहां सब मिलकर ये फैसला कर ले हमारे आंदोला भी 22 दिन हो चुके हैं मैं आपको बढ़ाई देता हूं साथियो कि पिछले 22 दिन से आपर बैटे हो मैं भी जहां जहां जाता हूं हमारी कल कल मैं वो धर में था अमराउती में था वहां भी यह इसी प्रकार की एनार से के विरोध में हमारा जलसा था तो इसलिए मैं आपको बढ़ाई देता हूं धन्यवाद देता हूं लड़ते रहो यार बाबा साहब ने कहा मांगने से तो भीक मिलती है अगर भीक चाहे तो जाओ भे कहीं भी जाओ हमें नहीं चाहिए ऐसे भीकारी लोग नहीं चाहिए बाबा साल अमबेट करने कहा मांगने से जो नहीं मिलता उसको छीन के लेना उसके लिए कुर्बानी भी देनी पड़ी तो धरूर देना हम कफन बांग कर रब जाओ रास्ते में उतर चुके देश की मर्यादा को देश की एकता को देश की अख़ड़ता को ये काला कानु जब तक रस्त नहीं होता पीछे नहीं लिया जाता तब तक सर से बांदे हुए कफन कभी हम बाजु नहीं हटाएगे निकालेगे नहीं धाय में रखे गए और इसलिए आप सबको आपके बीच में आने का मौका जनाब आपने हमें दिया मैं बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूं जनाब हमारे शेरेली साब है, हमारे कांसिलर साब है, कारपर्टर साब है, हमारे काफी पुराने मित्र है, काफी दोस्त है, जाने मन है, जाने जिगर है, क्या-क्या नहीं है, सब कुछ है हमारे. और अधे जो नहीं समझते हो जाएगी उता आरे से स्वाल है कि उधर से जाएगे वहाँ पर कई चिंता ने करने जब देते हुए आपने मुझे यहाँ शरी खोने का मोका दिया इसलिए मैं आपको शुक्रियादा करते हुए पिर एक बार आप सब को बद़य देते हुए अप आपने शब्दों को विराम देता हुए धन्यवाद जैवे आप यहाँ पर आये हम पूरी कुल जमाती तहरीक के जानेब से शुक्रिया आदा करते हैं धन्यवाद सब दो ही मिट अगर आप रुख जाएं तो इसके बाद राष्टे राष्टेगीत होगा उसको आप शुरी कहें कर मैं को हुए भारत देश की क्या है शान आपको कहना है बाबा साहब का संवी धान भारत देश की क्या है शान बाद देश की कह शान भारत भारत देश की कैर शान डारत देश की केर शान जिस तरह से आपको पता है वी जो हमारा धर्मी अंज्वर में 24 मिंटेगा है मगर खानून के दारे में रहते हुए हमें यह कारिकम चलाना है 10 बजे हमें माईक की पाबंधी होती है बंद करनी की पाबंधी होती है इसके दिस्टीफ हमारा बड़ा माईक बंद होगा मगर अमारा पुट्टिस जारी रहेगा इसके बाद दूया होगी और मैं अद्बन गुजारिश करता हूँ नहापे इनके वे लोगों से कि दूया में जरूरी शुरिक हो आखरे वक्त में उन्हा का तम्हीद परी जाएगी स्विधान का तम्हीद परी जाएगी प्रियंबल परा जाएगा उसके बाद आप नहीं बैटे रहे हैं बड़ा माइक बंज रोगा बाखी मैमान जो जा रहे हैं उन्हीं जाने दे और बाखी लोग नहीं को बाखी